बेसिक इंग्लिश क्लास में आज आप सीखेंगे be verb से रिलेटेड जो क्वेश्चंस है वो बनाना, इससे related negative sentences, simple sentences बनाना। तो ये जो है be verb का सेकंड पार्ट है। अगर आपको नहीं पता है be verb क्या होती है तो वो मैं एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ आपको। जैसे कि be verb जो होती है प्रेजेंट टेंस में भी होती है, पास्ट टेंस में भी होती है, फ्यूचर टेंस में भी होती है। प्रेजेंट टेंस में हम is are am का यूज़ करते हैं, मतलब is are am be verb है। पास्ट में was were be verb है और फ्यूचर में will be be verb है। ये सारी be verb है प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। प्रेजेंट में अगर आप पहचाने तो ह और पास्ट में था और फ्यूचर में होगा, इस तरीके से इनकी हिंदी की पहचान होती है। जो be verb होती है वो क्या करती है, कोई भी पर्सन या फिर कोई थिंग होती है उसके बारे में इंफॉर्मेशन देती है कि वो कैसी है। मतलब किसी के बारे में इंफॉर्मेशन देना be verb का काम है। कहाँ है, कैसा है, क्या है, ये सारी जानकारी हमको be verb देती है। मतलब कि किसी व्यक्ति के बारे में अगर ये जानकारी दे रही है कि वो जो सामने वाला पर्सन है वो क्या है, वो डॉक्टर है, वो सुंदर है, वो छोटा है, वो बड़ा है, काला है, गोरा है, घर पर है, ये सारी जानकारी, सारी इन्फॉर्मेशन हम be verb की हेल्प से लेते हैं। तो इनका यूज़ आपको आना चाहिए प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर में। इनका यूज़ आने के साथ साथ मीन्स कि आपको सेंटेंसेस बनाने आने चाहिए जिससे कि आप अपनी स्पोकन और रिटन इंग्लिश को इम्प्रूव कर पाएँ। तो इससे रिलेटेड हम आज सेंटेंसेस बनाने सीखेंगे। मैं स्ट्रक्चर बताऊंगी और किस तरीके से हम सेंटेंस बनाएंगे। प्रेजेंट का स्ट्रक्चर आप देख लेंगे तो पास्ट और फ्यूचर में भी आप इजीली बना पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Be verb के बारे में भी यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, ये सेकंड पार्ट है। अगर आपको बिल्कुल नहीं आता तो मैंने बताया है कि प्रेजेंट में कौन सी be verb है, पास्ट में कौन सी, फ्यूचर में कौन सी है। थोड़े से आप सेंटेंसेस देखेंगे तो ईजिली आप समझ पाएंगे। प्रेजेंट टेंस की be verb है is are am, मतलब कि इनकी हेल्पिंग वर्ब हो गई is are am. तो सबसे पहले हम बनाएंगे सिंपल सेंटेंस यानी कि एफर्मेटिव सेंटेंस। सिंपल सेंटेंस और एफर्मेटिव सेंटेंस सेम होता है। कौन से होते हैं जिसमें नेगेटिव सेंट, मतलब नेगेटिव वर्ड का यूज़ नहीं होता, नॉट का यूज़ नहीं होता और ना ही कोई इसमें प्रश्न क्वेश्चन किया जाता है। क्लियर हो गया। ये होते हैं सिंपल और एफर्मेटिव सेंटेंस। जैसे कि सेंटेंस यहाँ पर मैंने लिया है, आप शिक्षक हैं। अब यहाँ पर ये जो आप है ये सब्जेक्ट है यानी कि यू, इसके बारे में जानकारी दी जा रही है, इंफॉर्मेशन दी जा रही है। ये क्या है, शिक्षक है, एक टीचर है। तो इस, इस तरीके के जो सेंटेंसेस बनाएंगे ना हम, वहाँ पर हमको इन सारी be verbs की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपको इनका यूज़ तो आना ही चाहिए। आप शिक्षक हैं, है से आप पहचान जाएंगे कि प्रेजेंट टेंस की बात हो रही है।
तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे यू, फिर is R M का यूज़ करेंगे। तो is R M का यूज़ अगर आपने टेंसेस देखे हैं तो आपको इजीली समझ में आ गया होगा कि कौन से सब्जेक्ट के साथ हम इज़ का यूज़ करें, आर का यूज़ करें, एम का यूज़ करें। फिर भी मैं एक बार आपको बता दूं कि आई के साथ हम एम का यूज़ करेंगे, ठीक है। ही, she, it और सिंगुलर नेम के साथ हम इज़ का यूज़ करेंगे। We, you, दे और प्लूरल के साथ हम आर का यूज़ करेंगे। ये आपको पता होना चाहिए, तभी तो हम आगे के जो सेंटेंसेस हैं उनको बना पाएंगे। ये छोटी मोटी जो इन्फॉर्मेशन है ये आपको होनी चाहिए, तो लेकिन ये जैसे जैसे आप सीखते जाएंगे वैसे वैसे आपको पता चलता जाएगा। तो सब्जेक्ट के बाद यू है ना, तो यू के लिए हम आर का यूज़ करेंगे। यू के लिए हम आर हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करेंगे। You are a teacher object हो गया। You are a teacher, आप शिक्षक हैं। तो is R M का यूज़ अगर आप देखें तो जो है वो जो कंटिन्यूस टेंस होते हैं ना, प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस होगा, वहाँ पर is R M का यूज़ होता है, वो आपकी फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G लगकर। लेकिन यहाँ पर आपको एक तरीका और है पहचानने का कि is R M का यूज़ हो रहा है बट कोई वर्ब यानी कि क्रिया यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर कोई वर्ब यानी कि क्रिया यहाँ पर नहीं है, यानी कि ये जो सेंटेंस है यहाँ पर कोई एक्शन नहीं हो रहा है। यहाँ पर तो बताया जा रहा है, जानकारी दी जा रही है कि यू क्या है, एक टीचर है, कोई क्रिया या काम थोड़ी हो रहा है। तो ऐसे सेंटेंसेस जो है हम be verb की हेल्प से बनाते हैं, एक ये पहचान है। तो यहाँ पर is R M लगा है और आप सोच रहे हैं कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G क्यों नहीं लगा, क्योंकि ये be verb का सेंटेंस है, तो ये आपको ध्यान होना चाहिए। आप शिक्षक हैं, you are a teacher, negative बना दिया तो is R M के बाद हम क्या करेंगे, नॉट लगा देंगे। Is R M के बाद हम नॉट लगा देंगे तो नेगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर बन जाएगा। सबसे पहले सब्जेक्ट you, फिर is R M लगाएंगे तो आर लगेगा यू के साथ, फिर not a teacher, you are not a teacher. Easy है, एक दो बार प्रैक्टिस करें इनको बनाने की तो आप इजीली स्ट्रक्चर भी आपको समझ में आ जाएगा। इंट्रोगेटिव बनाएंगे, क्या आप शिक्षक हैं। इंट्रोगेटिव भी दो तरीके के होते हैं, एक तो होते हैं जो हेल्पिंग वर्ब से बनते हैं, एक डब्ल्यू एच वर्ड से बनते हैं। अगर हमको सामने वाले से क्वेश्चन करते हैं, अगर हमको आंसर यस और नो में चाहिए तो हम क्या करेंगे, हेल्पिंग वर्ब वाले इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाएंगे, ठीक है। और उसके बाद अगर हमको थोड़ा सा एक दो लाइन में उसका आंसर चाहिए, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन चाहिए, तो हम क्या करेंगे, कुछ वर्ड्स कुछ शब्दों में चाहिए तो हम क्या करेंगे, डब्ल्यू एच वर्ड की सहायता हेल्प लेंगे। क्लियर हो गया यहाँ पर इंट्रोगेटिव का जो, अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो कि हम ऐसे डबल कैसे बना रहे हैं, तो ये इसका तरीका है। क्या आप शिक्षक हैं, तो इस तरीके के सेंटेंसेस में अगर शुरू में क्या आ गया तो इसका मतलब है कि ये जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस है वो हेल्पिंग वर्ब से शुरू होगा। क्या होगा तो आप वॉट उठाकर नहीं रख देंगे, तो हम is R M लगाएंगे। Is R M कैसे लगाएंगे, हम क्या के बाद आप देख रहे हैं, आप यहाँ पर सब्जेक्ट है यू है, तो यू के साथ कौन सी हेल्पिंग वर्ब का यूज़ होता है, आर का यूज़ होता है, तो शुरू में हम आर रख देंगे। तो आर यू अ टीचर, फिर सब्जेक्ट हो गया, यहाँ पर स्ट्रक्चर आप देख लें, ऑब्जेक्ट है, फिर क्वेश्चन मार्क है। अगर इंट्रोगेटिव है तो क्वेश्चन मार्क तो होगा ही होगा, ये आपको खुद से ध्यान रखना है। Are you a teacher. Next है नेगेटिव। नेगेटिव में क्या होगा, सब्जेक्ट के बाद सेम स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा देंगे। तो यहाँ पर are you not a teacher, आप शिक्षक क्यों हैं। अब ये हो गया ना इंट्रोगेटिव, डब्ल्यू एच फैमिली वाला इंट्रोगेटिव सेंटेंस है ये। तो आप शिक्षक क्यों हैं, यहाँ पर क्यों, क्या, कैसे, ये बीच में आता है, शुरू में नहीं आता। अगर शुरू में क्या आता है तो वो होता है हेल्पिंग वर्ब वाला इंट्रोगेटिव। तो यहाँ पर इस क्यों को उठाकर डब्ल्यू एच वर्ड को हम क्या कर देंगे, शुरू में रख देंगे, और बाकी का स्ट्रक्चर एज इट इज़ रहेगा, जैसे कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस में था ना वैसे के वैसे। तो why are you a teacher, जैसे उसमें आर यू अ टीचर था ना, तो why are you a teacher मतलब कि आप शिक्षक क्यों हैं और क्यों नहीं हैं, ऐसा आएगा, नहीं का आएगा ना, नेगेटिव का आएगा, डब्ल्यू एच वर्ड फैमिली वाला नेगेटिव आएगा। तो हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा देंगे। आप शिक्षक क्यों नहीं हैं, why are you not a teacher. Clear हो गया होगा, ये स्ट्रक्चर सेम ऐसा का ऐसा पास्ट टेंस में भी होगा स्ट्रक्चर, बस वहाँ की हेल्पिंग वर्ब चेंज हो जाएगी, वहाँ पर was were का यूज़ होगा। कुछ और एक सेंटेंस की हम प्रैक्टिस करेंगे यहाँ पर, वह दुखी है तो ही इज़ सैड, ही के साथ हमने इज़ का यूज़ किया, इज़ हेल्पिंग वर्ब का यूज़ होता है ही के साथ। वह दुखी नहीं है, ही इज़ नॉट सैड. क्या वह दुखी है, इंट्रोगेटिव है तो is he sad, is are am को हम स्टार्टिंग में रखेंगे, इज़ ही सैड, क्या वह दुखी नहीं है, इज़ ही नॉट सैड. वह दुखी क्यों है, तो वाई को स्टार्टिंग में रखेंगे वाई, तो वाई इज़ ही सैड. अगर नहीं हो गया, नेगेटिव होगा तो why is he not sad. Clear हो गया। इसी तरीके से आपको एक सेंटेंस लेना है और ये सारे के सारे सेंटेंसेस आपको बनाकर लिखना है। पहले अगर लिखने में भी थोड़ी परेशानी होती है, पहले लिखें, लिखने की प्रैक्टिस करें, उन लिखे हुए को बोलने की प्रैक्टिस करें, यही तरीका होता है इनको समझने का। नेक्स्ट है पास्ट टेंस, सेम स्ट्रक्चर रहेगा, सिर्फ हेल्पिंग वर्ब जो है यहाँ की be verb की, यहाँ की be verb जो है was were है। वॉज का यूज़ हम करेंगे, आई के साथ हम वॉज लगाएंगे। क्लियर है, आई के साथ हम वॉज लगाएंगे। ही, she, it और सिंगुलर नेम के साथ हम वॉज का यूज़ करेंगे, और प्लूरल के साथ यानी कि वी, यू, दे, और प्लूरल के साथ हम वर का यूज़ करेंगे। तो ये आपको सब्जेक्ट पता होना चाहिए कि ही के साथ हम वॉज का यूज़ कर रहे हैं, शी के साथ हम वॉज का यूज़ कर रहे हैं, ये पता तब होंगे जब आप प्रैक्टिस करेंगे। क्लियर हो गया। तो सिंपल सेंटेंस बनाएंगे, आप शिक्षक थे, थे यानी कि पास्ट की बात हो रही है और यहाँ पर पास्ट की जो be verb है वो लगेगी। आप शिक्षक थे। आपने देखा होगा कि was were का यूज़ जो हम पास्ट कंटिन्यूस टेंस में भी करते हैं, वहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगता है, लेकिन यहाँ पर नहीं लग रहा है। तो जो भी be verb से सेंटेंसेस बनेंगे ना, जो भी be verb से सेंटेंसेस बनेंगे ना, वहाँ पर क्या होगा, उस सेंटेंस में, उस वाक्य में कोई भी एक्शन नहीं होगा, कोई भी क्रिया नहीं होगी। तो ये भी एक पहचान है, बहुत ही आसान तरीके से आप पहचान जाएंगे। आप शिक्षक थे यानी कि सब्जेक्ट फिर was या were का यूज़ करेंगे, तो was यहाँ पर were का यूज़ होगा, was का यूज़ नहीं होगा। तो you were a teacher, you were a teacher. Negative बनाएंगे, आप शिक्षक नहीं थे, you were not a teacher. Was और वर के बाद नॉट लग जाएगा, you were not a teacher. तो आप प्रैक्टिस करें, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि कौन से सब्जेक्ट के साथ was आ रहा है, कौन से के सब्जेक्ट, कौन से सब्जेक्ट के साथ वर आ रहा है। इंट्रोगेटिव बनाएंगे, क्या आप शिक्षक थे, तो वर आएगा या was आएगा। सब्जेक्ट you है तो वर लिखेंगे, were you a teacher, question mark लगा देंगे इंट्रोगेटिव होगा तो। क्या आप शिक्षक थे, were you a teacher. Negative बनाएंगे तो सब्जेक्ट के बाद हम नॉट लगा देंगे, इजी है। और स्टार्टिंग हम was were से ही करेंगे तो वर लगाएंगे क्योंकि you subject है, तो were you not a teacher, क्या आप शिक्षक नहीं थे, were you not a teacher. Next है डब्ल्यू एच क्वेश्चन सेंटेंसेस देखेंगे। आप शिक्षक क्यों थे, आप शिक्षक क्यों थे, आप शिक्षक क्यों थे, तो सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड आ जाएगा वाई, फिर वाई वर लगाया क्योंकि you subject है, why were you a teacher, why were you a teacher, आप शिक्षक क्यों थे। आप शिक्षक क्यों नहीं थे, तो हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा देंगे अगर नेगेटिव होगा तो, why were you not a teacher. Easy है, इसी तरीके से आप प्रैक्टिस करें। हम एक सेंटेंस के साथ प्रैक्टिस करेंगे, वह दुखी था, तो क्या होगा, था है ना, तो he was sad, he was sad. वह दुखी नहीं था, he was not sad. क्या वह दुखी था, was he sad. क्या वह दुखी नहीं था, was he not sad. वह दुखी क्यों था, तो why was he sad. वह दुखी क्यों नहीं था, why was he not sad. Simple है, आप इसी तरीके से एक सेंटेंस ले, फिर बनाए आप सिंपल, फिर नेगेटिव, इंट्रोगेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव, इस तरीके से आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप इजीली समझ पाएंगे और सीख जाएंगे। फिर फ्यूचर की जो हेल्पिंग वर्ब है, be verb है, वो है will be. क्या है, will be. सिंपल सेंटेंस बनाएंगे, क्या है सिंपल सेंटेंस, सेम है, आप शिक्षक होंगे, होंगे, गे आ गया तो समझ जाएंगे कि फ्यूचर की बात हो रही है, किसकी, फ्यूचर की। तो फ्यूचर वाली जो विल, जो will be verb है ना, be verb, उनका हम यूज़ करने वाले हैं will be का। तो आपने देखा होगा will be का यूज़ भी हम फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस में करते हैं, लेकिन वहाँ पर एक्शन होता है और यहाँ पर नहीं होता, be verb वाले जो सेंटेंसेस होते हैं वहाँ पर।
आप शिक्षक होंगे तो सबसे पहले सब्जेक्ट you will be लगा देंगे, फिर a teacher object, you will be a teacher. अगर नेगेटिव होगा, नेगेटिव का स्ट्रक्चर आप देख लें और ध्यान रखें कि विल और बी के बीच में हमको नॉट लगाना है, will be not नहीं लगाना, विल और बी के बीच में लगाना है। You will not be a teacher, you will, you will be not a teacher ऐसे नहीं लिखना, you will not be a teacher. तो नॉट की जो पोजीशन है वो आपको ध्यान रखनी है। इंट्रोगेटिव में आ जाएं तो क्या आप शिक्षक होंगे, क्या आप शिक्षक होंगे, तो विल से हम शुरुआत करेंगे, विल लिखेंगे, फिर सब्जेक्ट you, फिर हम बी लिखेंगे, फिर अ टीचर यानी कि object. Will you be a teacher, will you be a teacher, क्या आप शिक्षक होंगे। अब क्या आप शिक्षक नहीं होंगे, इसमें नहीं आ गया, नेगेटिव आ गया, नॉट आ गया, तो उसका आपको ध्यान रखना है, यानी कि बी से पहले, सब्जेक्ट के बाद में और बी से पहले नॉट का यूज़ करना है यहाँ पर, ठीक है। तो विल आ गया, विल, फिर सब्जेक्ट यू, फिर नॉट, फिर be a teacher, will you not be a teacher, क्या आप शिक्षक नहीं होंगे। फिर अब डब्ल्यू एच क्वेश्चन देखेंगे, सेम ऐसा ही स्ट्रक्चर है डब्ल्यू एच क्वेश्चन सेंटेंसेस में भी। इनमें क्या है, सबसे स्टार्टिंग में यानी शुरुआत में हम डब्ल्यू एच वर्ड लिख देते हैं। आप शिक्षक क्यों होंगे, क्यों होंगे है ना, तो क्यों को हम स्टार्टिंग में लिख देंगे, बाकी एज इट इज़ रह जाएगा। Why will you be a teacher, why will you be a teacher, अगर नेगेटिव होगा तो बी से पहले, बी से पहले हम नॉट लगा देंगे और सब्जेक्ट के बाद में नॉट लगा देंगे। तो why will you be, why will you not be a teacher, why will you not be a teacher. Practice करेंगे तो आप सीखते जाएंगे। आप शिक्षक क्यों होंगे, why will you be a teacher. आप शिक्षक क्यों नहीं होंगे, why will you not be a teacher, why will you not be a teacher. इस तरीके से आप प्रैक्टिस करें। तो यहाँ पर हमने फ्यूचर का भी जो, अम, स्ट्रक्चर है वो देख लिया। अब हम थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे फ्यूचर की। आप दुखी होंगे, आप दुखी होंगे, यू विल बी सैड। आप दुखी नहीं होंगे, you will not be sad, you will not be sad. Not की पोजीशन आप देखें बी से पहले है, ठीक है, विल के बाद में। क्या आप दुखी होंगे, विल यू बी सैड। क्या आप दुखी नहीं होंगे, will you not be sad, will you not be sad. आप दुखी क्यों होंगे, क्यों यानी कि why, why will you be sad. आप दुखी क्यों नहीं होंगे, आप दुखी क्यों नहीं होंगे, why will you not be sad, why will you not be sad. इस तरीके से आप प्रैक्टिस करें। इसी तरीके से आपको सेंटेंसेस बनाने हैं, जैसे मैंने यहाँ पर प्रैक्टिस बताई आपको, इसी तरीके से आपको प्रैक्टिस करनी है। तो be verb का जो कॉन्सेप्ट है आपको क्लियर होना चाहिए, आपको आना चाहिए। अगर आप सही वे में इंग्लिश को लिखना चाहते हैं, आपकी रिटर्न इंग्लिश को, आपकी spoken English को इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो be verb का यूज़ भी आना चाहिए। टेंसेस का यूज़ मैंने बता दिया है। तो इसी तरीके से आप प्रैक्टिस करते रहे। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे ना, उतना ज़्यादा आप सीखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं एक और नए एजुकेशनल वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।